नमस्कार। आइए सुनते हैं रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी हुई एक बांग्ला कहानी, ek raat का हिंदी अनुवाद। एक ही पाठशाला में मैं सुरबाला के साथ पढ़ा हूँ और बऊ बऊ खेला हूँ। उसके घर जाने पर सुरबाला की माँ मुझे बड़ा प्यार करती और हम दोनों को साथ बिठाकर कहती, वाह, कितनी सुंदर जोड़ी है। छोटा था किंतु बात का अभिप्राय प्राय समझ लेता था। सुरबाला पर अन्य सर्वसाधारण की अपेक्षा मेरा कुछ विशेष अधिकार था। यह धारणा मेरे मन में बद्धमूल हो गई थी। इस अधिकार मद से मत होकर उस पर मैं शासन और अत्याचार न करता हूँ, ऐसी बात न थी। वह भी सहिष्णु भाव से हर तरह से मेरी फरमाइश पूरी करती और दंड वहन करती। मोहल्ले में उसके रूप की प्रशंसा थी, किंतु बर्बर बालक की दृष्टि में उस सौंदर्य का कोई महत्व नहीं था। मैं तो बस यही जानता था कि सुरबाला ने अपने पिता के घर में मेरा प्रभुत्व स्वीकार करने के लिए ही जन्म लिया है, इसीलिए वह विशेष रूप से मेरी अवहेलना की पात्री है। मेरे पिता चौधरी जमींदार के नायब थे। उनकी इच्छा थी मेरे काम करने योग्य होते ही मुझे जमींदारी सरिश्ते का काम सिखाकर कहीं गुमाश्तागिरी दिला दें, किंतु मैं मन ही मन इसका विरोधी था। हमारे मोहल्ले के नील रतन जिस तरह भागकर कलकत्ता में पढ़ना लिखना सीखकर कलेक्टर साहब के नाजिर हो गए थे, उसी तरह मेरे जीवन का लक्ष्य भी अत्युच्च था। कलेक्टर का नाजिर न बन सका तो जजी अदालत का हेड क्लर्क हो जाऊंगा। मैंने मन ही मन यह निश्चय कर लिया था। मैं हमेशा देखता कि मेरे पिता इन अदालत जीवियों का बहुत सम्मान करते थे। अनेक अवसरों पर मछली, तरकारी, रुपए पैसे से उनकी पूजा अर्चना करनी पड़ती। यह बात भी मैं बाल्यावस्था से ही जानता था। इसलिए मैंने अदालत के छोटे कर्मचारी, यहाँ तक कि हरकारों को भी अपने हृदय में बड़े सम्मान का स्थान दे रखा था। ये हमारे बंगाल के पूज्य देवता थे। तैतीस कोटि देवताओं के छोटे छोटे नवीन संस्करण। कार्य सिद्धि लाभ के संबंध में स्वयं सिद्धिदाता गणेश की अपेक्षाएं इनके प्रति लोगों में आंतरिक निर्भरता कहीं अधिक थी। अतएव पहले गणेश को जो कुछ प्राप्त होता था वह आजकल इन्हें मिलता था। नीलरतन के दृष्टांत से उत्साहित होकर मैं एक दिन विशेष सुविधा पाकर कलकत्ता भाग गया। पहले तो गांव के एक परिचित व्यक्ति के घर ठहरा, उसके बाद पढ़ाई के लिए पिता से भी थोड़ी बहुत सहायता मिलने लगी। पढ़ना लिखना नियम पूर्वक चलने लगा। इसके अतिरिक्त मैं सभा समितियों में भी योग देता। देश के लिए प्राण विसर्जन करने की तत्काल आवश्यकता है, इस विषय में मुझे कोई संदेह न था, किंतु यह दुस्साध्य कार्य किस प्रकार किया जा सकता यह मैं नहीं जानता था, न इसका कोई दृष्टांत ही दिखाई पड़ता था। पर इससे मेरे उत्साह में कोई कमी नहीं आई। हम देहाती थे, कम उम्र में ही प्रौढ़ बुद्धि रखने वाले कलकत्ता वालों की तरह हर चीज का मजाक उड़ाना हमने नहीं सीखा था।
इसलिए हम लोग चंदे की किताब लेकर भूखे प्यासे दोपहर की धूप में दर दर भीख मांगते फिरते, किनारे खड़े होकर विज्ञापन बांटते, सभा स्थल में जोकर बेंच कुर्सी लगाते। दलपति के बारे में किसी से कुछ कहने पर कमर बाँध कर मारपीट करने पर उतारू हो जाते। शहर के लड़के हमारे ये लक्षण देखकर हमें गंवार कहते। आया तो था नाजिर सरिश्तेदार बनने, पर मैजनी गैरीबाल्डी बनने की तैयारी करने लग गया। इसी समय मेरे पिता और सुरबाला के पिता ने एकमत होकर सुरबाला के साथ मेरे विवाह कर देने का निश्चय कर लिया। मैं पंद्रह वर्ष की अवस्था में कलकत्ता भाग आया था। उस समय सुरबाला की अवस्था आठ वर्ष की थी। अब मैं अठारह वर्ष का था। पिता के अनुसार मेरे विवाह की आयु धीरे धीरे निकली जा रही थी, पर मैंने मन ही मन ये प्रतिज्ञा कर ली थी कि आजीवन अविवाहित रहकर स्वदेश के लिए मर मिटूँगा। मैंने पिता से कहा, पढ़ाई पूरी किए बिना मैं विवाह नहीं कर सकता। दो चार महीने के बाद ही खबर मिली कि वकील रामलोचन बाबू के साथ सुरबाला का विवाह हो गया है। मैं तो पतित भारत की चंदा वसूली के काम में व्यस्त था। मुझे यह समाचार अत्यंत तुच्छ मालूम पड़ा। एंट्रेंस पास कर लिया था। फ़र्स्ट ईयर आर्ट्स में जाने का विचार था कि तभी पिता की मृत्यु हो गई। परिवार में मैं अकेला नहीं था, माता थी और दो बहनें। अतएव कॉलेज छोड़कर काम की तलाश में निकलना पड़ा। बहुत कोशिशों के बाद नोआखाली डिवीज़न के एक छोटे से शहर के एंट्रेंस स्कूल में असिस्टेंट मास्टर का पद मिला। सोचा, मेरे उपयुक्त काम मिल गया। उपदेश तथा उत्साह प्रदान करके प्रत्येक विद्यार्थी को भावी भारत का सेनापति बना दूँगा। काम आरंभ कर दिया। देखा, भारतवर्ष के भविष्य की अपेक्षा आसन्न इम्तहान की चिंता कहीं ज़्यादा की जाती थी। छात्रों को ग्रामर और अलजेब्रा के बाहर की कोई बात बताते ही हेडमास्टर नाराज़ हो जाते। दो एक महीने में मेरा उत्साह ठंडा पड़ गया। हमारे जैसे प्रतिभाहीन लोग घर में बैठकर तो अनेक प्रकार की कल्पनाएँ करते रहते हैं, पर अंत में कर्म क्षेत्र में उतरते ही कंधे पर हल्का बोझ ढोते हुए पीछे से पूंछ मरोड़ी जाने पर भी सिर झुकाए सहिष्णु भाव से प्रतिदिन खेत गोड़ने का काम कर संध्या को भर पेट चारा पाकर ही संतुष्ट रहते हैं। फिर कूद फांद करने का उत्साह नहीं बचता। आग लगने के डर से एक न एक मास्टर को स्कूल में ही रहना पड़ता। मैं अकेला था, इसलिए यह भार मेरे ही ऊपर आ पड़ा। स्कूल के बड़े आठ चाला से सटी हुई एक झोंपड़ी में मैं रहता। स्कूल बस्ती से कुछ दूर एक बड़ी पुष्कड़ी के किनारे था। चारों ओर सुपारी, नारियल और मदार के पेड़ तथा स्कूल से लगे आपस में सटे हुए नीम के दो पुराने विशाल पेड़ छाया देते रहते। अभी तक मैंने एक बात का उल्लेख नहीं किया, न मैंने उसे उस योग्य ही समझा। यहाँ के सरकारी वकील रामलोचन राय का घर हमारे स्कूल के पास ही था और उनके साथ उनकी स्त्री मेरी बाल्य सखी सुरबाला थी, यह मैं जानता था।
रामलोचन बाबू के साथ मेरा परिचय हुआ। सुरबाला के साथ मेरा बचपन में परिचय था, यह रामलोचन बाबू जानते थे या नहीं, मैं नहीं जानता। मैंने भी नया परिचय होने के कारण उस विषय में कुछ कहना उचित न समझा। यही नहीं, सुरबाला किसी समय मेरे जीवन के साथ किसी रूप में जुड़ी हुई थी, यह बात मेरे मन में ठीक तरह से उठी ही नहीं। एक दिन छुट्टी के रोज रामलोचन बाबू से भेंट करने उनके घर गया था। याद नहीं किस विषय पर बातचीत हो रही थी, शायद वर्तमान भारतवर्ष दुर्व्यवस्था के संबंध में। यह बात न थी कि वे उसके लिए विशेष चिंतित और उदास थे, किंतु विषय ऐसा था कि हुक्का पीते पीते उस पर एक डेढ़ घंटे तक यों ही शौक या दुख प्रकट किया जा सकता था। तभी बगल के कमरे में चूड़ियों की हल्की सी खनखनाहट, साड़ी की सरसराहट और पैरों की भी कुछ आहट सुनाई पड़ी। मैं अच्छी तरह समझ गया कि जंगले की संध से कोई कौतूहलपूर्ण आंखें मुझे देख रही हैं। मुझे तत्काल वे आंखें याद हो आईं। विश्वास, सरलता और बाल सुलभ प्रीत से छलछलाती दो बड़ी बड़ी आंखें, काली काली पुतलियां, घनी काली पलकें और स्थिर स्निग्ध दृष्टि। सहसा मेरे हृत्पिंड को मानो किसी ने अपनी कड़ी मुट्ठी में भींच लिया। वेदना से मेरा अंतर झंझना उठा। लौटकर घर आ गया, किंतु वह व्यथा बनी रही। पढ़ना लिखना जो भी करता किसी तरह मन का भार दूर न हो पाता। शाम के समय मैं कुछ शांत चित्त होकर सोचने लगा कि आखिर ऐसा क्या हुआ, क्यों हुआ। उत्तर में मन बोल उठा, तुम्हारी वह सुरबाला कहाँ गई? मैंने कहा, मैंने तो उसे स्वेच्छा से ही छोड़ दिया था, वह क्या मेरे लिए बैठी रहती? मन के भीतर से कोई बोला, उस समय जिसे चाहते ही पा सकते थे, अब उसे सिर पटक कर मर जाने पर भी एक बार देखने तक का अधिकार तुम्हें नहीं मिल सकता। बाल्यावस्था की वह सुरबाला तुम्हारे कितने ही निकट क्यों न रहे, चाहे तुम उसकी चूड़ियों की खनक सुनते रहो, उसके बालों की सुगंध की महक पाते रहो, किंतु तुम्हारे बीच में एक दीवार बराबर बनी रहेगी। मैंने कहा, जाने भी दो, सुरबाला मेरी कौन है? उत्तर मिला, आज सुरबाला तुम्हारी कोई नहीं है, लेकिन सुरबाला तुम्हारी क्या नहीं हो सकती थी। सच बात है, सुरबाला मेरी क्या नहीं हो सकती थी, जो मेरे सबसे अधिक अंतरंग, सबसे निकटवर्तिनी, मेरे जीवन के समस्त सुख दुख की सहभागिनी हो सकती थी, वह अब इतनी दूर, इतनी पराई हो गई है कि आज उसको देखना और बात करना भी अपराध है, उसके विषय में सोचना पाप है। और यह रामलोचन न जाने कहाँ से आ गया। बस दो एक रट्टे रटाए मंत्र पढ़कर सुरबाला को पलक मारते ही एक झपट्टे में सब लोगों से छीन कर ले गया। रामलोचन के घर की दीवारों में जो सुरबाला थी वह रामलोचन की भी अपेक्षा मेरी अधिक थी। यह बात मैं भी किसी प्रकार मन से नहीं निकाल पाता था।
शायद यह बात असंगत थी, फिर भी अस्वाभाविक नहीं थी। तब से और किसी भी काम में मन नहीं लग सका। दोपहर के समय क्लास में जब छात्र गुनगुनाते रहते, बाहर सन्नाटा छाया रहता। नीम की निबौलियों की महक होती, तब भीतर कुछ होता, मन कुछ चाहता मगर उसका रूप साफ ना होता। स्कूल की छुट्टी होने पर अपने बड़े कमरे में अकेले मन न लगता। लेकिन यदि कोई मिलने चला जाए तो भी मन बड़ा बोझल हो जाता। संध्या समय पुष्करिणी के किनारे सुपारी नारियल के वृक्षों की अर्थहीन मरमर ध्वनि सुनते सुनते सोचता, मनुष्य समाज एक जटिल भ्रमजाल है। ठीक समय पर ठीक काम करना किसी को नहीं सूझता। बाद में अनुपयुक्त समय पर अनुचित वासना लेकर अस्थिर होकर मर जाता है। तुम्हारे जैसा आदमी सुरबाला का पति होकर आजीवन बड़े सुख से रह सकता था। तुम तो होने चले थे गैरीबाल्डी और अंत में हुए एक देहाती स्कूल के असिस्टेंट मास्टर और रामलोचन राय वकील विवाह करके सरकारी वकील बनकर अच्छा खासा रोज़गार करने लगा। जिस दिन दूध में धुएँ की बू आती, वह सुरबाला को डांट देता और जिस दिन उसका मन प्रसन्न रहता, उस दिन सुरबाला के लिए गहने बनवा देता। अपने मोटी थुलथुली देह पर अचकन डाले वह परम संतुष्ट रहता। वह कभी भी तालाब के किनारे बैठकर आकाश के तारों की ओर देखता हुआ आहें भरते हुए शाम नहीं गुजारता। एक बड़े मुकदमे में रामलोचन कुछ दिन के लिए बाहर गया था। अपने स्कूल भवन में मैं जिस तरह अकेला था, शायद उस दिन सुरबाला भी अपने घर में उसी तरह अकेली थी। मुझे याद है उस दिन सोमवार था। सवेरे से ही आकाश में बादल थे। दस बजे से टप टप बारिश शुरू हो गई थी। आकाश की दशा देखकर हेडमास्टर ने जल्दी छुट्टी कर दी। काले काले मेघ सारे दिन आकाश में घूमते रहे। दूसरे दिन तीसरे पहर से मूसलाधार बारिश शुरू हुई और आंधी चलने लगी। ज्यों ज्यों रात होने लगी, बारिश और आंधी का वेग भी बढ़ने लगा। पहले पुरवैया चल रही थी, फिर उत्तर तथा उत्तर पूर्व की ओर से हवा बहने लगी। उस रात सोने का प्रयत्न करना व्यर्थ था। ख्याल आया, इस दुर्योग के समय सुरबाला घर में अकेली है। हमारा स्कूल भवन उनके घर की अपेक्षा कहीं अधिक मज़बूत था। कई बार मन में आया, उसे स्कूल भवन में बुला लाऊं और मैं पुष्करिणी के किनारे रात बिता लूँ, किंतु किसी भी तरह तय नहीं कर पाया। रात एक डेढ़ पहर गई होगी कि सहसा बाढ़ आने की आवाज़ सुनाई पड़ी। समुद्र बड़ा आ रहा था। घर से बाहर निकला, सुरबाला के घर की ओर चला। रास्ते में अपनी पुष्करिणी का किनारा पड़ा। वहाँ तक आते आते पानी मेरे घुटनों तक पहुँच गया था। मैं ज्यों ही किनारे पर जाकर खड़ा हुआ, त्यों ही एक और तरंग आ पहुँची। हमारे तालाब के किनारे का एक हिस्सा लगभग दस ग्यारह हाथ ऊँचा था। जिस समय मैं किनारे पर चढ़ा, उसी समय विपरीत दिशा से एक और व्यक्ति भी चढ़ा। व्यक्ति कौन था, यह सिर से लेकर पैर तक मेरी संपूर्ण अंतरात्मा समझ गई थी और उसने भी मुझे पहचान लिया था, इसमें मुझे संदेह नहीं। और तो सब कुछ डूबा हुआ था, केवल पाँच छह हाथ के उस द्वीप पर हम दोनों प्राणी आकर खड़े हुए थे।
प्रलय काल था। आकाश से तारे गायब, धरती के सब प्रदीप बुझे हुए थे। उस समय कोई बात करने से भी हानि नहीं थी, किंतु एक भी शब्द न निकला। दोनों केवल अंधकार की ओर ताकते रहे। आज संसार छोड़कर सुरबाला मेरे पास आकर खड़ी थी। मुझे छोड़कर आज सुरबाला का कोई नहीं था। कब से बीते हुए उस शैशव काल में सुरबाला किसी जन्मांतर के बाद किसी प्राचीन रहस्य अंधकार पर उतराती हुई उस सूर्य चंद्रालोकित जनाकीर्ण पृथ्वी के ऊपर मेरे ही बगल में आकर खड़ी हुई थी। जन्म स्रोत ने उस नवकलिका को मेरे पास लाकर फेंक दिया था। मृत्यु स्रोत ने उस विकसित पुष्प को भी मेरे ही पास ला फेंका। इस समय केवल एक और लहर की ज़रूरत थी, जो सदैव के लिए हमें एक कर देती। वह लहर न आए। पति, पुत्र, घर, धन, जन को लेकर सुरबाला चिरकाल तक सुख से रहे। मैंने इसी रात में महाप्रलय के किनारे अनंत आनंद का स्वाद पा लिया। रात समाप्त होने को आई। आंधी थम गई, पानी उतर गया। सुरबाला बिना कुछ कहे घर चली गई। मैं भी बिना कुछ कहे अपने घर चला आया। मैंने सोचा, मैं नाजिर भी नहीं हुआ, सा रिश्तेदार भी नहीं हुआ, गैरीबाल्डी भी नहीं हुआ। मैं एक टूटे फूटे स्कूल का असिस्टेंट मास्टर रह गया। मेरे इस संपूर्ण जीवन में केवल क्षण भर के लिए एक अनंत रात्रि का उदय हुआ था। शायद वही जीवन की एकमात्र चरम सार्थकता थी। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी हुई एक कहानी, ek raat. अगर कहानी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।